नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल वी आर स्टॉक्स में दिल से। चलिए दोस्तों, बात करें थोड़ा मार्केट के बारे में और कुछ पेनी स्टॉक के ऊपर भी हम बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं पहले मार्केट के बारे में कि निफ्टी की क्या भी कंडीशन है, ठीक है। तो निफ्टी के बारे में आप लोग देख सकते हो सोलह नौ सौ इक्यावन के आसपास अभी ट्रेड कर रही है निफ्टी, राइट। लगातार एक डाउन ट्रेंड हमें देखने को मिल रहा है कुछ महीनों से और ये गिरावट थोड़ी और सस्टेन रह सकती है टिल सिक्सटीन थाउजेंड। तो वहाँ पर अगर आपको कुछ मिलती है opportunity for the long term, आप स्टॉक्स में एक्युमुलेट कर सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं पेनी स्टॉक। तो ध्यान से सुनो भाई, जब मार्केट में ही करेक्शन चल रही है तो आप मार्केट में कैसे उम्मीद लगा सकते हो कि पेनी स्टॉक आपको रिटर्न कमा के देंगे? बिल्कुल गलत, ठीक है। मार्केट की डायरेक्शन जहाँ रहेगी पेनी स्टॉक की डायरेक्शन भी वही रहेगी। बस ये ध्यान आपको रखना है, पेनी स्टॉक्स में आपको जो रूल्स मैंने आपको बतलाया कि कैसे आपको इन्वेस्ट करना है, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट, जब प्राइस आपका स्टॉप लॉस के नजदीक आए, ठीक है, मैंने आपको हर पेनी स्टॉक में स्टॉप लॉस बताया, तो उसको एग्जिट करो। अगर आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाता है तो उसमें एग्जिट करो, नहीं होता है तो आप फिर वन बाय टेन का जो मैंने आपको फॉर्मूला बताया है, आप लोग कैसे स्टॉक को, खासकर पेनी स्टॉक को एवरेज कर सकते हो, वो मैंने आपको तरीका बतलाया हुआ है, राइट। अगर आपको जैसे एग्जांपल मान लीजिए ये स्टॉक है आपका 45 पैसे है, ये स्टॉक मैंने आपको 70 पैसे के आसपास बताया था, मैंने कुछ स्टॉक को बाय किया था और वही अपना जो तरीका है काम करने का, इन्वेस्ट करके छोड़ दो पेनी स्टॉक बिलो वन रुपी में, मुड़ के मत देखो बार बार, ठीक है। आपको इसको समझ लेना है कि आपने कुछ पेनी स्टॉक को बाय किया, इसमें ताला लगाया और आपने चाबी फेंक दी। आपको ये काम करना है पेनी स्टॉक्स में। अगर ये काम करोगे तो आपको काफी अच्छी रिटर्न्स और वेल्थ देखने को मिल सकती है फ्यूचर में, खासकर पेनी स्टॉक में, ठीक है। आप बोलोगे सर आप हजार दो हजार रुपये इन्वेस्ट करने से क्या होने वाला है? भैया इन्वेस्ट करके देखो, अभी वो हजार दो हजार रुपये अगर आप मंथली इन्वेस्ट करते हो तो वो फ्यूचर में जाके बहुत बड़ा आप दोस्तों अमाउंट बन सकता है, राइट। क्योंकि जो पेनी स्टॉक है, जो 45 पैसे का स्टॉक है, ये पांच रुपए दस रुपए भी जा सकता है। इतना पोटेंशियल होता है पेनी स्टॉक में, अगर आपने पास में हमारे वीडियोस देखी है, ठीक है। जब मार्केट में बुल रन आता है तो पेनी स्टॉक भी ऊपर जाते हैं, उसी बुल रन का हमें सपोर्ट मिलता है या फिर उसकी सहायता से हमारा जो पेनी स्टॉक ऊपर जाता है। बस अब आपको करना क्या, जब बुल रन नहीं है, मतलब मार्केट साइडवेज हो रखी है, तो क्या करें? बहुत सिंपल है, या तो स्टॉप लॉस कट करो, अगर बोला है मैंने पेनी स्टॉक में नहीं बोला है तो वन बाय टेन का फॉर्मूला अप्लाई करो। अब वन बाय टेन का फॉर्मूला क्या कहता है, मानो सेवेंटी पैसे मैंने स्टॉक को बाई किया, मैंने हजार शेयर बाई करे, ठीक है। अब आप लोग एक लाख शेयर बाई कर रहे हो तो आपके रिस्क मैनेजमेंट आपने डेफिनेटली अप्लाई किया होगा, मैं ये समझ रहा हूँ। अगर नहीं किया है भैया वो तो आपने बहुत बड़ी गलती करी है, ठीक है। तो सेवेंटी पैसे में मानो मैंने स्टॉक को बाई किया और टिल अब फोर्टी फाइव पैसे आ गया तो मैं कैसे स्टॉक को एवरेज करूँगा? बहुत सिंपल तरीका है। एवरेज करने का बहुत सिंपल तरीका है। आप लोग क्या करो, हर पाँच पैसे या दस परसेंट या पाँच परसेंट टूटने पर, पाँच या दस परसेंट टूटने पर आपको स्टॉक को बाय करना है। कैसे करना है? अगर आपने फ़र्स्ट टाइम हज़ार रुपये इन्वेस्ट किया था या हज़ार शेयर बाय करे थे तो हर दस, पंद्रह या पाँच पैसे टूटने पर सौ शेयर बाय करो। अगर स्टॉक का प्राइस ज़ीरो भी हो जाता है, तब भी आप हंड्रेड परसेंट जो आपने फ़र्स्ट अमाउंट इन्वेस्ट करी थी, उसके बराबर बराबर भी आप इन्वेस्ट नहीं कर पाओगे। करके देखना एक बार फॉर्मूला ठीक है, हर दस परसेंट टूटने पर राइट और हर दस परसेंट टूटेगा तो बाय करो। अब अगर ती, तीस पैसे जाता है तो बाय करो, ठीक है? किस फॉर्मूले से? वन बाय टेन के फॉर्मूले से। मतलब हज़ार रुपए या हज़ार रुपए मान लो या हज़ार शेयर मान लो, ठीक है? उसको डिवाइड कर दो दस आई मीन टेन से तो उतनी क्वांटिटी निकल के आ जाएगी। अब मान के चलो सत्तर पैसे मैंने हज़ार शेयर बाय करे तो मैं पैंसठ पैसे सौ शेयर बाय करूँगा, फिर साठ में सौ करूँगा, फिर पैंसठ पचपन में सौ करूँगा, फिर पैंतालीस में सौ करूँगा, फिर तीस में सौ करूँगा पैंतीस में सौ करूँगा। समझ गए? तो स्टॉक का प्राइस अगर ज़ीरो भी हो जाएगा तब भी आप वही अमाउंट जो फ़र्स्ट टाइम आपने इंस्टॉल इन्वेस्ट की थी उसके बराबर आप कभी भी स्टॉक में इन्वेस्ट नहीं कर पाओगे। और समहाउ अगर स्टॉक का प्राइस नीचे से ऊपर की तरफ़ मुड़ता है तो जो आपने नीचे एवरेज करा है उसका खुद का अलग बना लेना, मतलब चार सौ पाँच सौ शेयर या चार सौ पाँच सौ जो भी है वो अमाउंट, ठीक है, उसको आप एग्जिट कर देना जैसे डबल हो, मतलब 45 पैसे या 55 पैसे की आपकी एवरेज बैठ गई जो आपने नीचे एवरेज किया है, तो उसको आप एग्जिट करोगे नब्बे पैसे या एक रुपए के आसपास, जब आपको हंड्रेड परसेंट दिख जाए उसमें, ठीक है। और जो पुराना पड़ा हुआ उसको पड़े रहने दो। समझ आ गया कि आपको कैसे स्टॉक को एवरेज करना है, ठीक है। तो ये जो स्टॉक का नाम है सेवन हिल नंबर, ठीक है, सेवन इंडस्ट्री करके, तो नौ ज़ीरो में रखो, होल्ड करो, लेकिन वन बाय टेन के फॉर्मूले से इसको एक्युमुलेट करो जैसे बताया गया है। ज्यादा जल्दबाजी मत करो, ये शॉर्ट टर्म गेम नहीं है, लॉन्ग टर्म गेम है, ठीक है। तो सेवन हिल आप लोग देख सकते हो, आरओसी पॉजिटिव है, बुक वैल्यू के आसपास ट्रेड कर रहा है, सपोर्ट के आसपास ट्रेड कर रहा है, ऑल टाइम लो पे ट्रेड कर रहा है, और साथ में स्टॉक पर जैसा हम सभी को पता पब्लिक की होल्डिंग काफी अच्छी थी। और यहाँ पर कुछ इंडिविजुअल जो बड़े इन्वेस्टर होते हैं, छुपे रुस्तम, ठीक है, पब्लिक बोल सकते हो, उनके काफी अच्छी होल्डिंग में स्टॉक पर देखने को मिलती है, जिनको मैं हिडन प्रमोटर्स बोलता हूँ। तो स्टॉक को मैं यही रिकमेंड करूँगा, होल्ड करो by the formula one by ten. अगर नई इन्वेस्टमेंट करना चाहती हो तो भाई ध्यान से सुन लो, पेनी स्टॉक में हमेशा आपकी जो मंथली इनकम है उसका टू परसेंट हिस्सा ही इन्वेस्ट करो, ठीक है, उससे ज्यादा मत करो। बाकी मिलते हैं अगली क्लास में, बाय बाय, टेक केयर।